आज हम बनाएँगे सूजी से बहुत ही हेल्दी और चटपटा नाश्ता। बहुत ही चटपट से ये बनके तैयार हो जाता है। इसे बनाने में ज़्यादा टाइम नहीं लगता है। ऊपर से क्रिस्पी बनता है और अंदर से एकदम सॉफ्ट। तो चलिए नाश्ता बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले मैंने ये सवा कप सूजी ली है। आप बारीक या मोटी कोई भी सूजी ले सकते हैं। सवा कप सूजी लेने के बाद इसमें डाल रही हूँ मैं एक कप दही। दही थोड़ा सा खट्टा होगा तो भी चलेगा, ताज़ा दही होगा तो भी चलेगा। एक कप दही हमने इसमें डाल दिया। अब इसमें हम डाल देंगे आधा कप पानी।
अब इन सब चीज़ों को एक बार अच्छे से मिक्स कर लेंगे।
एक साथ हम सारा पानी नहीं डालेंगे, थोड़ा थोड़ा पानी
दही, पानी, सूजी तीनों एक साथ कर
बैटर को
करते हुए हम इसमें
लेने
चलाते हुए हमें
डालेंगे।
हैं तीनों चीज़ों को हमें अच्छे से मिक्स कर लेना है।
एक कप पानी इस बैटर में डल जाएगा। पहले मैंने केवल इसमें आधा कप पानी डाला है।
इन सब चीज़ों को अच्छे से मैंने मिक्स कर लिया है। एक साथ सारा पानी मैंने इसमें नहीं डाला है। देखिए, अब हम इसमें डाल देंगे कुछ सब्जियाँ।
मैंने यहाँ पे एक मीडियम साइज़ की प्याज को काट लिया है बारीक टुकड़ों में। एक टमाटर इसमें डाल देंगे। टमाटर को भी मैंने बारीक काट लिया है, जिसके मैंने बीज निकाल लिए हैं। यहाँ पे मैंने आधी कटोरी शिमला मिर्च ली है, जिसे भी बारीक बिल्कुल टुकड़ों में काट लिया है। यहाँ पे मैं ले रही हूँ एक चम्मच बारीक कटी हुई हरी मिर्च और यहाँ पे हम डाल देंगे बारीक कटा हुआ हरा धनिया। हरे धनिए की क्वांटिटी थोड़ा ज़्यादा ही लेंगे इसमें। आप यहाँ चाहें तो अपने पसंद की सब्जियाँ मिला सकते हैं, जैसे कि मटर हो, उबले हुए मटर, उबले हुए कॉर्न भी डाल सकते हैं आप इसमें, यहाँ पत्ता गोभी भी डाल सकते हैं। सब्जियाँ आपकी पसंद के अकॉर्डिंग आप इसमें जो भी यूज़ करना चाहें कर सकते हैं। अब इन सब सब्जियों को अच्छे से बैटर के साथ हम मिक्स कर लेंगे। यहाँ पे बैटर मुझे थोड़ा सा गाढ़ा लग रहा है, इसीलिए यहाँ पे हम यहाँ पे थोड़ा सा पानी और डाल देंगे। पहले हमने इसमें थ्री फोर्थ कप पानी डाला था और वन फोर्थ कप पानी हम इसमें और डाल देंगे, यानी टोटल इसमें एक कप पानी डल जाएगा। एक बार अच्छे से मिला लेते हैं। देखिए इस बैटर की कंसिस्टेंसी इस तरीके से होनी चाहिए, ये पानी की तरह नहीं गिरना चाहिए। ऐसे रुक रुक के जो बैटर गिर रहा हो तो मतलब समझिए इस नाश्ते के लिए बैटर की ये कंसिस्टेंसी बिल्कुल परफेक्ट है। अब इसमें हम डाल देंगे नमक स्वाद के अनुसार। इस रेसिपी में हम कोई भी मसाला इसमें नहीं डालने वाले हैं। आप चाहें तो यहाँ पे चाट मसाला या काली मिर्च का पाउडर डाल सकते हैं। मैंने इसमें केवल नमक ही डाला है और नमक को भी अच्छे से इसमें मिक्स कर लेना है। अब ये नाश्ता सॉफ्ट बने इसके लिए मैं इसमें डाल रही हूँ आधा चम्मच बेकिंग सोडा। जो खाने वाला सोडा होता है वो डाल के थोड़ा सा पानी मैंने इसमें डाल दिया है। अगर हम चाहें तो इसमें इनो का इस्तेमाल भी कर सकते हैं, लेकिन इनो इंस्टेंट नाश्ता बनाने के लिए यूज़ किया जाता है। नाश्ता लंबे समय तक सॉफ्ट रहे इसके लिए मैंने यहाँ पे बेकिंग सोडा डाला है। अच्छे से मैंने इसे मिक्स कर लिया है। देखिए इसकी कंसिस्टेंसी फिर से मैं दिखा रही हूँ। अब यहाँ पे ले ली है मैंने एक स्टील की कढ़ाई। इसमें हम डाल देंगे एक से डेढ़ चम्मच तेल और तेल की थोड़ा सा गर्म होने पर इसमें डाल देंगे हम थोड़ी सी राई और थोड़े से इसमें हम डाल देंगे सफ़ेद तिल। आप चाहें तो यहाँ पे कड़ी पत्ते भी डाल सकते हैं। अब इसे अच्छे से हमें एक बार मिक्स फैला लेना है।
अब हम इसमें डाल देंगे बैटर। दो कलछी भर के बैटर हम इस कढ़ाई में डाल देंगे। आप चाहे तो यहाँ पे नॉन स्टिक कढ़ाई या लोहे की कढ़ाई भी यूज़ कर सकते हैं, चाहे तो आप इस रेसिपी को तवे पे भी बना सकते हैं। मैंने स्टील की कढ़ाई में इसे बनाया है। ये बैटर इसमें बिल्कुल भी नहीं चिपकेगा, आराम से ये नाश्ता इसमें बनके तैयार हो जाएगा। अब दो से ढाई कलची भर के मैंने इसमें डाल दिया है। गैस की फ्लेम को बिल्कुल स्लो पे रख के इसे ढक के तीन से चार मिनट तक के लिए पका लेना है। तीन से चार मिनट के लिए मैंने इसे ढक के पका लिया है। अब इसे हम पलट देंगे। ऊपर से ये एकदम ड्राई हो गया है और नीचे से देखिए एकदम क्रिस्पी कुरकुरा नाश्ता ये फ्राई हो चुका है। अब दूसरी तरफ़ से भी अच्छे से फ्राई करने के लिए इसमें एक से डेढ़ चम्मच हम तेल फिर से डाल देंगे ताकि दूसरी तरफ़ से भी नाश्ता अच्छे से क्रिस्पी हो जाए। इसे भी मैंने तीन से चार मिनट के लिए नीचे से भी पका लिया है। देखिए नीचे से भी नाश्ता एकदम ड्राई हो गया है। आप चाहें तो इससे भी ज़्यादा इस नाश्ते को सेक सकते हैं, इसका कलर और ज़्यादा डार्क कर सकते हैं। दोनों तरफ़ से मैंने इस नाश्ते को दो से तीन मिनट के लिए पका लिया है। अब नाश्ता ये बिल्कुल परफेक्ट बनके तैयार हुआ है। इस बैटर में से आप आराम से तीन से चार जनों का नाश्ता बना के तैयार कर सकते हैं। बच्चों को लंच बॉक्स में भी ये झटपट से बना के दे सकते हैं। तो देखिए, इस तरीके से मैंने दूसरा नाश्ता भी इसी कढ़ाई में बना के तैयार कर लिया है। फिर से मैंने इसमें एक से डेढ़ चम्मच तेल डाल के, तिल और थोड़ी सी राई डाल के और उसी कलची से मैंने इसमें बैटर दो कलची डाल दिया है। और इसी तरीके से इसको ढक करके हम तीन से चार मिनट के लिए नीचे से पका लेंगे। फिर इसे पलट के हम दो से तीन मिनट के लिए दूसरी तरफ़ से भी पका लेंगे। चटपट से ही नाश्ता बनके तैयार हो जाता है, ना ज़्यादा झंझट है और ना ही ज़्यादा मेहनत। सब्जियों का हमने इसमें यूज़ किया है और हेल्दी तो है ही नाश्ता, बहुत कम तेल में ये नाश्ता बनके तैयार हो जाता है। तो फ्रेंड्स देखिए, दिखने में ही कितना सुंदर लग रहा है। इस नाश्ते को आप चटपट से सुबह में बना सकते हैं। इसे चटनी, चाय के साथ, दही के साथ सर्व कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, अगर वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलेंगे फिर इसी तरीके की नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद।